सितारगंज में 90 बैट का हाइटेक सब डिस्टिक हॉस्पिटल बनकर तयार हुआ जिसका शुभारम पूर मुख्य मंत्री विज़ भोगुणा और कैबिनेट मंत्री सौरव भोगुणा ने किया साथ शुभारम के दोरान कैबिनेट मंत्री सौरव भोगुणा ने बाला जी अक्शन कंपनी का धन्यवाद करते हुए शेत्र की जनता को हाई टेक हॉस्पिटल बनने पर बदाई दी उन्होंने कहा इस हाई टेक सब डिस्टिक हॉस्पिटल बनने के बाद सितारगन शेत्र की जनता को बहतर स्वास्ते सुविदाय मिलेगी साथी शेत्री जन्ता को बहतर इलाज के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा जन्ता ने क्याबनेट मंत्री सौरव पहना का भार व्यक्त किया सितारगन से सफ जफर अंसारी की रिपोर्ट किस तरह से यहाँ पे बाला जी ने अपना योगदान दे करके किसके पुरी काया कलब बदल दी है और पूरा स्पताल के ब्रहमण मने किया अल्टर साउंड है और सारे अमर्जन्सीज है और प्रैविट बॉर्ट है बहुत अच्छा बनाया है और अशा है कि यहाँ के लोग हैं अच्छी स्वात सेवाई मिलेंगी हम सब कही एक संकल्प रह अच्छा होगा सुवधाई होंगी और आदमी कर्मत होगा तो विकास अपनियाप होता है और अज सबसे पहले तो मैं बहुत ही खुशी का देना हमारी पार्टी के लिए कि राज्यों के चुनों में मोधी जी ने जो है वो फिर से पर्चम खराया है और संकार बन रही है अच्छा हाई टेक अश्पताल हमारे बना के जो यह सुवधाई हो अपनाई यह तो अबहुत बड़ा दिल दिखाते हुए अप्राइविट कंपनी ने के बाद उने के बाद उने ने ने हमारे इस्पताल को अडॉड किया और लबलबग 6-7 क्रोड पे इस्पताल को और ने हमेशा हमारे इस्पताल को गिफ्ट करी है उसके लिभी ने को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और हमेशा हमारी रही है कि स्वास्त और एजुकेशन दो ऐसी फील्ड है जिन में स्थार्गम्ज में बहुत अच्छा काम होना चाहिए क्योंकि से इजुकेशन से हमारे द स्वास्त मंत्री जी को बहुत बहुत दन्यवाद देता हूं कि जैसे ही मैंने प्रपोजल मुव किया दो दिन के अंदर उनने उसको अप्रूवल दिया आप सितारगन नभे बड़ेड एक होस्पिटल बन चुका है और और सारी सुविधाएं जो होती हैं सब दिस्टिक होस झाल